हेलो एवरिवन, मैं गरनेश आप सब का स्वागत करता हूँ एक बार फिर से हमारे इस यूटूब चैनल लर्न विद गरनेश में गाइज आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज लेकर आया हूँ गुड न्यूज इन दे सेंस की आज मैं आपको 11th क्लास के हिस्ट्री का जो अपडेटेड स्लेवस है 2020 और 2021 का उसके बारे में पूरी डिटेल में बताने वाला हूँ कि कौन कौन सा चैप्टर ऐसा है जो CBSC बोर्ड दोरा डिलीट कर दिया गया है और कौन कौन से ऐसे चैप्टर से हैं जो आपके 2020 और 2021 के स्लेवस में आपको पढ़ना है तो आज हम बात करेंगे पूरी डिटेल में 11th क्लास के हिस्ट्री के अपडेटेड यानि रिवाइजड स्लेवस के बारे में तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं गैज अगर हम बात करें तो CBSC ने 7 जुलाई 2020 को एक बैठक करी और उस बैठक में इन्होंने एक डिसीजन लिया ये निरने किया कि चुकि स्कूल वगरा खुले हुए नहीं है और विद्यार्थियों की पढ़ाई होने रही है इसी बज़ा से उनके उपर बर्डन को कम करने के लिए जो दबाब है स्टडी का उसको कम करने के लिए स्लेबस को कम करने का फैसला लिया और 7 जुलाई को ही उन्होंने एक notification जारी किया जिसमें उन्होंने कुछ chapters ऐसे हैं जिसको काड़ दिया गया 2020 और 2021 के syllabus से पूरा का पूरा हटा दिया गया ठीक है तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं 11th class का history का जो syllabus है उसके बारे में और आज हम देखेंगे सबसे पहले कि deleted chapter कौन-कौन से है history में जिसको CBSC board ने 2020 और 2021 के exam के लिए बिलकुल हटा दिया यानि कि इन से अब question नहीं आने वाले हैं ठीक है तो ऐसे हम देखेंगे तो यहां पर मैंने लिखा है chapter number और यहां लिखा है chapter name यह वो chapter है जो chapter 2020 और 2021 में आपको नहीं पढ़ना इसको डिलीट कर दिया गया यानि remove कर दिया गया है आपके syllabus से तो chapter number one जो है वो हटा दिया गया है जिसका नाम है समय की शुरुआत से इस बार जो exam होगा 11th class के बच्चों का political science में यानि history का जो exam होगा उसमें इस chapter से कोई भी question नहीं पूछा जाएगा समय की शुरुआत से chapter का नाम है इसको पूरी तरीके से हटा दिया गया एक और chapter जो है जो है पांचवा chapter जिसका नाम है या यावर सामराज्य यहां से भी आपक किसका जो history का exam होगा उसमें से कोई question नहीं आने वाला है ठीक है तो यह तीन chapter थे जो cbc board द्वारा सारे के सारे यह chapter तीनों हटा दिये गए पूरी तरीके से ठीक है अब हम बात करते हैं कि वो कौन से ऐसे chapter से या फिर ऐसा कौन सा area है जहां से questions आएंगे और कितने number के question जो ह वो आने हैं तो आपको अगर पता होगा तो history के जो 11th class के history है उसको 4 section में बाटा गया है कितने section में 4 section में A, B, C and D यह 4 section में 11th class के history की पूरी book बटी हुई है जिसमें अलग-अलग chapters decide है ठीक है तो आज हम देखेंगे कि अब जब chapter कुछ delete कर दिये गए हैं तो ऐसे कौन-कौ chapter में से कितने number के question हमारे आने वाले हैं ठीक है तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं इधर मैंने section लिखा है यहां chapter number लिखा है यहां पर chapter name और यहां पर marks लिखा है कि कितने marks का आने वाला है तो section A, section A में दो chapter था पहला और दूसरा जिसमें से पहला chapter जो है वो 2020 और 21 के लिए delete कर दिया गया यानि पढ़ना कौन सा chapter section है section ही में only chapter second जिसका नाम है लेखन कला और शेहरी जीवन और यह chapter आपके 8 number का question इस chapter से आपको पूछा जाएगा section B की अगर हम बात करें तो section B में भी section B में तीन chapter था third, fourth and fifth जिसमें से fifth chapter जो हटा दिया गया है fifth chapter को delete कर दिया गया है अब आपके B section में तीन और चार, तीसरा और चौथा chapter जो है वो पढ़ना है, तीसरे chapter का नाम है तीन महादिपों में फैला हुआ सामराज्ये और चौथा जो chapter आपका, इसलाम का उदे और विस्तार यानि कि कुल मिला कर अगर हम कहें, तो section B से आपको केवल दो chapter पढ़ने है और इस chapter में से आपको 20 नंबर का question पूछा जाएगा अगर हम section C की बात करें, तो section C में भी आपको दो chapter पढ़ने है, 6th and 7th, जिसका नाम है, 6th chapter का नाम है, तीन वर्ग और जो सात्वा chapter है, उसका नाम है, बदलती होई सांस्कृतिक परमपराएं और यहां से भी आपको 20 नंबर का question आपसे पूछा जाएगा एक्जाम में, इसके अलाबा अगर हम बात करें section D की, तो section D में आपको 3 chapter पढ़ने है, 9th, 10th and 11th, 9th chapter जिसका नाम है, अध्योगी करांती, 10th chapter मूल निवासियों का विस्थापन, और 11th chapter जो है, आदूनिकी करण के रास्ते, और यहां से section D से आने वाले हैं, 28 नंबर के question आपके exam में, ठीक है, इसके अलाबा अगर देखें, तो map work में किसी प्रकार का कोई change नहीं किया गया है, map पहले भी questions आते थे, इस बार भी आएंगे, एक से लेकर 11 chapter तक जितने भी chapter आपके history में है, भले ही वो delete किया पात करें, तो आपका project bug, जो पहले 20 नंबर का होता था, इस बार भी 20 नंबर का होगा, और इस प्रकार से आपका total 100 नंबर का paper होता है, ठीक है, तो ये तो था हमारा की कौन-कौन सा revised, कौन-कौन सा chapter हमें पढ़ना है, और कौन से chapter delete किये गए, जैसे कि हम 11th class के history का, जो है, classes हमारी start हो चुकी है, तो अगला जो chapter आएगा, तो चुकि इस session के हिसाब से पढ़ना है, तो हमने second chapter, third, fourth chapter ये कर लिया है, then हमने 10th और 11th chapter भी कर लिया है, आगे के chapter आएगा, वो आएगा छटे chapter के ओपर, यानि तीन वर्ग के ओपर, ठीक है, तो चलिए मिलते हम next video में, तब तके लिया, बबएगा.